नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों को diarrhoea के treatment में इस्तेमाल होने वाली जो दवाएँ हैं वो कौन-कौन सी दवाएँ होती हैं, उसका इस्तेमाल किस प्रकार से करना चाहिए, उसकी डोज क्या है, किस प्रकार से आपको जो दस्त होती है या जो लूज मोशंस होते हैं इसको ट्रीट किया जाता है, इन सब के बारे में मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। साथ के साथ मैं आप लोगों को यह भी बताऊंगा ये जो आपके शरीर में diarrhoea की जो कंडीशन होती है, ये जो दस्त की कंडीशन होती है, ये कौन-कौन से ऐसे फैक्टर होते हैं, कौन-कौन से ऐसे कारक होते हैं जिनके कारण आपको diarrhoea जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। हेलो नमस्कार, मैं आशीष आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल health efflux में। जैसा कि आप जानते हैं कि चैनल एक स्वास्थ्य से संबंधित चैनल है, इसके अंदर स्वास्थ्य संबंधित सारी जानकारियाँ दी जाती हैं, जैसे कि आपको कौन सी मेडिसिन किस बीमारी में खानी है, उसके इफेक्ट साइड इफेक्ट के बारे में बताया जाता है, आपको कुछ ऐसे इन्वेस्टिगेशंस के बारे में बताया जाता है जिसको करा के आप अपने बीमारियों के ग्रेड के बारे में आसानी से जान सकते हैं। कुछ ऐसे लाइफस्टाइल चेंजेस के बारे में बताया जाता है जिसको अपनाकर आप अपने जीवन को और बेहतर बना सकते हैं। तो जो भी लोग मेडिकल से संबंधित वीडियो देखना पसंद करते हैं, मेरा उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक करना ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली जो वीडियो की नोटिफिकेशन है सबसे पहले आप लोग तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो देर न करते हुए आते हैं टॉपिक पे। दोस्तों, आपके शरीर में ये जो diarrhoea होती है उनके कई सारे कारण होते हैं। आइए बात करते हैं उन कारणों के बारे में। अगर आपके शरीर में वायरल इन्फेक्शन हो जाता है तो आपको diarrhoea जैसी कंडीशन हो जाती है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है उसके कारण भी आपको diarrhoea जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। साथ ही साथ प्रोटोजोआ का जो इन्फेक्शन होता है उसमें भी आपको diarrhoea जैसी कंडीशन उत्पन्न हो जाती है। कभी-कभी आपके शरीर में जो लैक्टोज इंटॉलरेंस होता है, यानी कि आप जो दूध पीते हैं वो आपके शरीर में सही से नहीं पचता, इसको कहते हैं लैक्टोज इंटॉलरेंस। इस स्थिति में भी आपको diarrhoea जैसी कंडीशन हो जाती है। अगर आप बहुत ज़्यादा ही अल्कोहल का सेवन करते हैं, आप एंटीबायोटिक टैबलेट का सेवन करते हैं जिसका जो साइड इफेक्ट होता है उसके कारण भी आपके शरीर के अंदर दस्त यानी कि जो लूज मोशन ऐसी कंडीशन आपके सामने आ सकती है। आप ओवर ईटिंग कर लेते हैं, इसके कारण भी आपको दस्त लगने की समस्या आ सकती है। तो दोस्तों, ये तो थी कुछ ऐसे कारण जिनके कारण आपके शरीर में लूज मोशंस, diarrhoea या जो दस्त वाली कंडीशन है वो आ जाती है। दोस्तों, अगर वायरल इन्फेक्शन के कारण आपको diarrhoea होता है, आपको दस्त होती है, लूज मोशंस होती है, तो ऐसी कंडीशन में आपको कोई भी एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब नहीं की जाती, क्योंकि आपको अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है ही नहीं तो आपको एंटीबायोटिक दवा देने का कोई फ़ायदा नहीं होता। और ये जो वायरल इन्फेक्शन होता है, जो वायरल इन्फेक्शन के कारण जो आपको diarrhoea होता है, ये कुछ दिनों में अपने आप ठीक हो जाता है। लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि जब आपको diarrhoea होता है, लूज मोशंस होते हैं, दस्त होते हैं, तो आपके शरीर से काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पानी निकल जाता है, इलेक्ट्रोलाइट निकल जाती है, जिस कारण आपका शरीर डिहाइड्रेट हो जाता है, आपको चक्कर जैसी स्थिति उत्पन्न होने लगती है, आपको कमजोरी फील होती है।
तो किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन से अगर आपको diarrhoea होता है तो आपको अपने शरीर के अंदर हाइड्रेशन की स्थिति को बनाए रखना है, यानी कि आपको जो वाटर लॉस होता है उसको आपको बनाए रखना है, जिसके लिए आप ओ आर एस का इस्तेमाल कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉल का इस्तेमाल कर सकते हैं या नमक चीनी का जो घोल होता है उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी आपको दस्त हो आपको एक गिलास इलेक्ट्रॉल या आपको ओ आर एस का सेवन कर लेना चाहिए, जिसके कारण आपके शरीर के अंदर पानी की मात्रा बनी रहती है, इलेक्ट्रोलाइट की मात्रा बनी रहती है, जिस कारण आपके शरीर में जो चक्कर जैसी स्थिति आती है, कमजोरी आती है, वह नहीं आ पाएगी। आइए बात करते हैं कुछ ऐसे टैबलेट्स के बारे में जिसका इस्तेमाल करके आप अपने शरीर के अंदर जो diarrhoea के treatment को आसानी से कर सकते हैं। पहला जो टैबलेट है उसे कहते हैं loperamide. ये जो loperamide नामक टैबलेट होती है वो आपकी एंटी मोटिलिटी टैबलेट होती है, यानी कि आपकी जो शरीर के अंदर, आपकी जो आंतों के अंदर जो मोशंस होते हैं ये उसको कंट्रोल करती है, उसको स्लो कर देती है। जब कभी भी आपके शरीर के अंदर diarrhoea होता है, यानी कि जब आपको diarrhoea होता है, दस्त होती है, तो जो भी आपके डाइजेस्टिव फूड होते हैं, यानी कि जो आपके खाने होते हैं, वो तरल मात्रा में आपके आंतों से होकर वो आपके एनस से पास होते हैं, यानी कि आपके गुदा द्वार से मल के रूप में वो निकलते हैं। तो जब कभी भी आपके शरीर में diarrhoea कंडीशन आती है तो आपके इंटेस्टाइन का जो मोशन होता है वो काफ़ी तेज़ हो जाता है, जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं। तो ये जो loperamide है ये आपके मोशन को, यानी कि जो आपके इंटेस्टाइन के जो मोशन को, उसको स्लो कर देती है। जब वो स्लो कर देती है तो आपके शरीर को, आपके इंटेस्टाइन को काफ़ी ज़्यादा टाइम मिल जाता है कि वो जो आंतों के अंदर जो पानी है, यानी कि जो लिक्विड है, जो भी इलेक्ट्रोलाइट है, वो उसको एब्जॉर्ब कर सके। जब इंटेस्टाइन आपके इलेक्ट्रोलाइट और वाटर को एब्जॉर्ब कर लेगी तो जो आपका डाइजेस्टिव फूड होता है वो सूखा रहेगा और जो आपके शरीर में जो diarrhoea होती है, जो वाटरी diarrhoea होती है, वो धीरे धीरे कम होने लगेंगे। इसलिए सामान्य दस्त में आपको जो loperamide नामक जो टैबलेट होती है ये आपके लिए काफ़ी इफेक्टिव हो सकता है। अगर मरीज छः साल से कम है तो loperamide टैबलेट का इस्तेमाल उनके ऊपर नहीं करना चाहिए, उनको loperamide टैबलेट प्रिस्क्राइब नहीं करना चाहिए। अगर मरीज की आयु छः साल से लेकर बारह साल के बीच में है तो loperamide की जो टू एम जी की टैबलेट होती है उसको प्रिस्क्राइब करनी चाहिए। जब आप टू एम जी की टैबलेट प्रिस्क्राइब कर देंगे और पेशेंट उस टैबलेट को खा लेगा तो कुछ समय बाद आप देखेंगे कि जो diarrhoea की जो कंडीशन है, जो diarrhoea का जो रेट है वो धीरे धीरे कम होने लगेगा। उसके बाद आप दिन में तीन बार इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अब आपको वन एम जी की टैबलेट को ही फॉलो करना होगा। यानी कि जब पहली बार आपने उसको टू एम जी की टैबलेट दे दी है, उसके बाद आप जब अगली टैबलेट देंगे, अगला जब diarrhoea आपको दस्त होती है, उसके बाद आपको एक एम जी टैबलेट देनी है। इस प्रकार से आपको टैबलेट दिन में तीन बार तक आप उसे दे सकते हैं। इस प्रकार से अगर मरीज की उम्र बारह साल से ज़्यादा है तो चार एम जी की टैबलेट उनको प्रिस्क्राइब करनी चाहिए। फोर एम जी की टैबलेट लेने के बाद भी अगर आपको दस्त होती है तो अगला जो आप टैबलेट देंगे वो टू एम जी का देंगे। इसको भी आपको दिन में तीन बार तक ही दे सकते हैं। तो जो अगली टैबलेट है उसे कहते हैं rececadotril. दोस्तों ये जो rececadotril टैबलेट है ये एंटी सिक्रेटरी एजेंट के रूप में काम करती है, यानी कि आपके इंटेस्टाइन के अंदर जो भी फैक्टर होते हैं, यानी कि आपको जो diarrhoea हो रहा है वो वायरस के कारण हुआ है, प्रोटोजोआ के कारण हुआ है या बैक्टीरिया के कारण हुआ है। कभी-कभी आपके आंतों में ऐसी कंडीशन आ जाती है कि जो भी आपका डाइजेस्टिव फूड के अंदर वाटर होता है, इलेक्ट्रोलाइट होता है, वो उसको एब्जॉर्ब करने के बजाय जो भी वाटर होता है वो उसको सिक्रीट करने लगती है, जिसके कारण आपका जो डाइजेस्टिव फूड के अंदर वाटर की मात्रा, पानी की मात्रा ज़्यादा हो जाती है और आपका जो diarrhoea, जो दस्त होने लगती है वो काफ़ी ज़्यादा वाटरी हो जाती है। तो ये जो rececadotril टैबलेट होती है ये एंटी सेक्रेटरी रूप में काम करती है, तो जो आपके इंटेस्टाइन से जो सिक्रेशन ज़्यादा होने लगता है वो उसको रोक देती है, जिस कारण क्या होता है कि आपके जो फूड होते हैं उसके अंदर पानी की मात्रा कम रहती है और आपका जो स्टूल होता है, आपका जो मल होता है वो सूखा होता है और आपकी जो diarrhoea जैसी कंडीशन होती है वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगती है। आइए बात करते हैं इसके डोज के बारे में। ये जो rececadotril टैबलेट का जो डोज होता है वो हंड्रेड एम जी का आता है। इसको आप दिन में तीन बार तक ले सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आपको इसको सात दिन तक ही लेना होता है। यानी कि आपने इस टैबलेट का इस्तेमाल किया, सुबह आपको अगर इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ा, आपने फिर उसका दोपहर में और शाम को भी आपने इस्तेमाल किया, आपकी जो diarrhoea की जो संख्या है उसमें धीरे धीरे कमी आने लगी, अगले दिन भी आपने इस टैबलेट का इस्तेमाल किया और अगर आपकी diarrhoea बंद हो जाती है तो इस टैबलेट का इस्तेमाल करना आपको तुरंत बंद कर देना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको सात दिन तक ही इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों में जो इसका डोज होता है वो डेढ़ एम जी पर के जी पर डोज के हिसाब से इसको कैलकुलेट करके आपको बच्चों में इसको देना चाहिए। अगर दोस्तों आपको दस्त के साथ साथ उसमें ब्लड आ रहा है और दस्त के साथ अगर आपके शरीर में बुखार हो रहा है तो आपको इन दोनों टैबलेट का इस्तेमाल नहीं करना है। जी हाँ, आपको न तो loperamide टैबलेट का इस्तेमाल करना है, ना तो आपको rececadotril टैबलेट का इस्तेमाल करना है। इन दोनों का टैबलेट आपको सिर्फ सामान्य diarrhoea में करना है, जिसके अंदर ना तो ब्लड आएगा और ना ही आपके शरीर के अंदर बुखार आएगा। उसी कंडीशन में आपको इन्हीं दोनों टैबलेट का इस्तेमाल करना है। आपके दस्त के अंदर ब्लड आ रहा है और आपके शरीर में बुखार हो रहा है तो ये मान के चलते हैं कि आपको बैक्टीरियल, प्रोटोजोअल या वायरल इन्फेक्शन हो सकता है। इसी कंडीशन में आपको एंटीबायोटिक टैबलेट प्रिस्क्राइब की जाती है। जैसे कि आप फिगर में देख रहे हैं, जो टैबलेट है ओफ्लॉक्स ओजेड, नॉरफ्लॉक्स टीजेड तथा सिप्लॉक्स और मेट्रोनिडाजोल का जो कॉम्बिनेशन होता है वो आपको प्रिस्क्राइब किया जाता है। इसके अंदर आपका जो मेट्रोनिडाजोल और जो ऑर्निडाजोल और आपका जो टिनिडाजोल है एंटी प्रोटोजोअल एक्टिविटी शो करता है, जिस कारण आपके शरीर के अंदर अगर प्रोटोजोआ का इन्फेक्शन होता है तो ये उसको दूर करता है। साथ में साथ आपके ये जो नॉरफ्लॉक्सासिन, ओफ्लॉक्सासिन और सिप्रोफ्लॉक्सासिन नामक जो टैबलेट है ये आपके एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी शो करती है, जिस कारण अगर आपके शरीर के अंदर बैक्टीरिया और प्रोटोजोआ का इन्फेक्शन के कारण अगर आपको diarrhoea हो रहा है, दस्त हो रहा है, तो इन टैबलेट के इस्तेमाल करने के साथ आपके शरीर के अंदर diarrhoea की जो कंडीशन होती है वो समाप्त हो जाती है। इसके साथ साथ आपको एक चीज़ और ध्यान देने लायक होती है कि आपको किसी भी प्रकार का अगर diarrhoea हो रहा है, दस्त हो रहा है, तो आपको अपने शरीर के अंदर इलेक्ट्रोलाइट और वाटर का जो कॉम्बिनेशन है वो बनाए रखना है। साथ में आपको ओ आर एस का सेवन हमेशा करना है, बार बार करना है, वाटर का इस्तेमाल आपको बार बार करना है, जिस कारण आपका शरीर जो होता है वो हाइड्रेट रहेगा, डिहाइड्रेट नहीं होगा। तो दोस्तों ये तो थी छोटी सी जानकारी कि आपको अगर diarrhoea होता है, diarrhoea में आपको अगर सिंपल diarrhoea होता है तो उसमें आपको कौन सी टैबलेट इस्तेमाल करनी चाहिए, और अगर आपके diarrhoea के साथ साथ ब्लड आता है और आपको बुखार भी रहता है तो ऐसी कंडीशन में आपको कौन सी टैबलेट इस्तेमाल करना चाहिए।
दोस्तों, अगर ये वीडियो आप लोगों को ज़रा सा भी फ़ायदेमंद लगता है कि आपको जो दस्त में किस प्रकार की टेबलेट चाहिए, आपको अगर ज़रा से भी समझ में आता है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। किसी और टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाहिए इसके बारे में भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों, एक बार मैं फिर आपको सलाह दूंगा कि किसी भी मेडिसिन का इस्तेमाल आपको वीडियो देखने के बाद तुरंत नहीं करना चाहिए। आपको अपने डॉक्टर के पास जाना चाहिए, अपनी कंडीशन बताना चाहिए। डॉक्टर जो आपको मेडिसिन प्रिस्क्राइब करेगा उसी को आपका सेवन करना चाहिए, उसी के साथ आपको treatment आगे चालू रखना चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए रहो हेल्दी, जियो हेल्दी। जय हिंद।